नमस्कार फ्रेंट्स मैं हूँ आपका दोस्त जाय कुमार जो आपके अपने चैनल Know Your Stocks में आपका स्वागत करता है फ्रेंट्स अभी हम बात कने जा रहे हैं यस बैंक के बारे में क्योंकि इन्होंने अपने December quarter के result को आज ही present किया है और यह जो figure आपके सामने present हो रहा है यह इन लाख में present हो रहा है लेकिन इसे हम करोड में convert करके आपके सामने present करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी होगी फ्रेंट्स यस बैंक के द्वारा जो total income post किया गया है interest earning से और other income से वो 7,064 करोड आठ लाख का जबकि पिछले quarter में इनका जो total income था वो 6,451 करोड तीस लाख का जबकि पिछले year December quarter में इनका जो total income था वो 5,664 करोड तीस लाख का तो फ्रेंट्स यहाँ पे अगर आप early wise भी completion करेंगे तो yes bank का जो revenue है उसमें उच्छाल देखने को मिला है और अगर quarter on quarter भी देखेंगे तो भी yes bank के income में improvement देखने को मिली है तो चलिए देखते हैं कि yes bank के द्वारा total expense कितन पोस्ट किया गया है तो friends yes bank ने जो अपना total expense पोस्ट किया है इस quarter में वो 6,147 करोड एक लाख का जबकि पिछले quarter में 5,653 करोड 23 लाख का था जबकि पिछले एर दिसम्बर quarter में yes bank ने जो अपना total expense पोस्ट किया था वो 4934 करोड का तो friends यहाँ पे इनका जो expense है वो बढ़त पे हुए आपको year wise भी और quarterly wise भी देखने को मिलेंगे और इनका इस बार का expense है वो तोड़ा ज्यादा किया गया है और इसके परिणाम इसके जो net profit है उस पे देखने को अवस्ट मिलेंगे तो friends यहाँ पे इन्होंने जो अपना total net profit पोस्ट किया है वो 55 करोड 7 लाख का इस quarter म इनका जो total net profit था वो 160 करोड 41 लाख का था जबकि पिछले year December quarter में इनका जो total net profit था वो 275 करोड 76 लाख का तो friends यहाँ पे इनका जो profit है वो पूरी तरह से quarter on quarter धोस्ट हो चुका है और year by भी बात करेंगे तो भी इनका जो net profit है इसमें सुधलाब है उसमें बहुत बरी गिराव इस bank ने दर्ज की है तो चलिए देखते हैं कि इनका NPA क्या कहता है तो friends इस bank के द्वारा जो अपना NPA पोस्ट किया गया है इस quarter में वो 1.03% का जबकि पिछले quarter में इनका जो NPA था वो 3.60% का था जबकि पिछले year December quarter में इनका जो net NPA था वो 5.29% था तो friends यहाँ इनका जो N NPA है और NPA का जो button है वो पूरी तरह से इस company के उपर से release हो चुका है तो friends रही बात कि इनका result कैसा रहा है तो friends हम आपको बताना चाहेंगे कि इनका कुछ ऐसे points है जो बहुत ही strong देखने को मिले हैं जैसे कि इनका जो revenue है वो सांदार जनेट होते हुए दिखी है इनका जो income ह है उसमें improvement देखने को मिला है और इनका जो NPA है उसमें बहुत सांदार सुधार भी देखने को मिला है लेकिन यहां पे एक big points भी देखने को मिला है कि इस bank के द्वारा जो net profit it में सुधलाव जो post किया गया है उसमें बहुत बरी गिरावाट इस bank ने दर्ज किया है तो friends आज के लिए इतना ही आपका देन शुभ हो